शादी और पार्टी में बनने वाले चिकन रोल तो हमें काफ़ी ज़्यादा पसंद आते हैं। बाकी क्या आप जानते हैं कि काफ़ी आसानी से घर पर झटपट घर के सामान से आप इसे बना सकती हैं। तो चिकन रोल बनाने के लिए सबसे पहले मैंने चिकन का बोनलेस कीमा ले लिया है। यहाँ पर बिल्कुल मोटा वाला कीमा लिया है, ज़्यादा बारीक नहीं लेना है हमें। एक कप है ये। अगर ग्राम्स में देखें तो थ्री हंड्रेड ग्राम है। आप टेंशन मत लीजिए, सारे ग्राम्स का मेज़रमेंट मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो इसमें सबसे पहले हम डालेंगे आधा छोटे चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटे चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटे चम्मच लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पर कश्मीरी लिए मैंने, आप नॉर्मल वाली भी यूज़ कर सकती हैं। गरम मसाला पाउडर आधा छोटा चम्मच, आधा छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे ज़ीरा पाउडर, ये भुने हुए ज़ीरे का पाउडर है। चाट मसाला ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, नहीं तो नहीं डालें। यहाँ पर मैंने यूज़ नहीं किया है। साथ में मैंने कुटी हुई लाल मिर्च आधा छोटे चम्मच और नमक आधा छोटे चम्मच डाल दिया है। हरी मिर्च दो बारीक कटी हुई, साथ में हाथ भर के हरा धनिया बिल्कुल बारीक कटा हुआ, एक छोटा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट। यहाँ पर दोनों पेस्ट मैंने मिक्स करके लिए है, एक छोटा चम्मच। इसको हम लास्ट में डालेंगे नींबू का रस एक छोटा चम्मच। आप चाहें तो इसकी जगह दही भी डाल सकती हैं। सारे डिटेल मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो इतनी टेंशन वाली बात नहीं है। बस अब हमें मिक्स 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 कर देना है इन सभी चीज़ों को। दो चम्मच मैंने यहाँ पर तेल भी डाल दिया है। तेल से जो हमारा चिकन के मैरिनेशन है ना, वो काफ़ी मॉइस्ट रहेगा और बाज़ार वाला टेस्ट आएगा इसमें। तो अच्छे से मिक्स करके पाँच मिनट हम इसे रेस्ट करने रख देंगे, जिससे चिकन अच्छे से मैरिनेट हो जाएगा। तो चिकन को आराम करने देंगे जब तक हम यहाँ पर रोल के लिए आटा लगा लेंगे। तो मैंने यहाँ पर दो कप लिया है मैदा। मैदे में हम डालेंगे आधा छोटे चम्मच नमक। मैदे में हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका आटा लगाएंगे और यहाँ पर इस बात का ख्याल रखिएगा कि मैदा बहुत जल्दी पतला हो जाता है। बाद में मुझे मत बोलना कि ये पतला हो गया, आपने अच्छे से नहीं बताया। ये रोल बनाने में हल्की सी मेहनत तो है, बाकी इसका टेस्ट इतना ज़्यादा बढ़िया रहता है ना कि एक बार बनाएंगे तो फिर बार बार इसे बनाने का मन करेगा। काफ़ी ईजी और tasty वाली ये recipe है। तो लगभग दो मिनट तक मैंने अच्छे से मिक्स करके इसका आटा लगा लिया है। इसको भी हम साइड में आराम करने रख देते हैं, ऊपर से थोड़ा सा पानी लगाकर, ताकि ये ड्राई नहीं हो। अब जो हमने चिकन को मैरिनेट किया है ना, उसे पका लेते हैं। तो एक पैन में मैंने दो चम्मच तेल डाल के पूरा चिकन डाल दिया है। इसको हम मीडियम लो फ्लेम पर करीब पाँच मिनट तक पका लेते हैं। हमने सभी चीज़ें मैरिनेशन में डाल दी थी, तो यहाँ पर हमें कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। पाँच मिनट के इंतज़ार के बाद हमारे चिकन से काफ़ी बढ़िया सी खुशबू भी आ रही है। तो चलिए इससे गैस का फ्लेम बंद कर कर चेक कर लेते हैं। देखिए कितना बढ़िया एकदम ड्राई हो चुका है ये, और खुशबू तो क्या ही बताऊँ, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आ रही है। अच्छे से गल भी गया है ये। तो अब हमें क्या करना है कि हम इसमें प्याज डालेंगे। प्याज को हमें ज़्यादा कुक नहीं करना है, इसलिए हमने पहले नहीं डाला था।
तो मैंने यहाँ पर एक मीडियम साइज़ की प्याज को चॉपर से बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है, वो इसमें मिक्स कर देंगे। गैस का फ्लेम हम फुल पे करेंगे और एक मिनट बस इसे पका लेंगे। यहाँ पर अगर आप चाहें तो कैबेज या फिर शिमला मिर्च भी डाल सकती हैं।
बस।
फुल फ्लेम पर प्याज को डाल के एक मिनट मिक्स करना है और गैस का फ्लेम फिर से बंद कर देना है और हमारी स्टफिंग को अच्छे से ठंडा होने देना है। स्टफिंग तो हमारी तैयार हो गई। तो जो अब हमने dough बनाया है ना, उसे हम छोटी छोटी सी बॉल्स बना लेंगे सूखा मैदा लगाकर। यहाँ पर हम मैदे का ही यूज़ कर रहे हैं बिल्कुल मार्केट जैसा टेस्ट लाने के लिए। बाकी अगर आप चाहें ना तो इसको आटे से भी बना सकती हैं, गेहूँ के पूरे मैदे के हम छोटी छोटी सी बॉल्स तैयार कर लेंगे नींबू के साइज़ की। जिसे हम रोटी बनाते हैं ना, सेम हमें वैसे ही इसको पतला बेलना है। यहाँ पर मैं मैदा लगा के बेल रही हूँ, आप चाहें तो इसको तेल लगा कर भी बेल सकती हैं। किनारों को भी बिल्कुल पतला अच्छे से बेल लेना है। अब हम इसमें चिकन को फिल करेंगे, जो हमने बनाई है ना अंदर की स्टफिंग, वो रखेंगे। अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग आप इसे कम या ज़्यादा कर सकती हैं। इसको फोल्ड करने के आप प्रोसेस देख लीजिए। यहाँ पर आप पहले इसको आधा फोल्ड कर दीजिए, साइड के जो कॉर्नर है उसे अंदर फोल्ड कर दीजिए। इससे कॉर्नर जो है ना वो तेल के साथ निकलेंगे नहीं, स्टफिंग इसकी बिल्कुल भी लीक नहीं होगी और बहुत अच्छे से ये कवर हो जाएगा। जो बचा हुआ कोने वाला एज है उसमें थोड़ा सा पानी लगाएंगे और इसको रोल कर देंगे। तो देखिए आप कितनी आसानी से ये रोल हो गया। एक बार आप समझ लेंगे तो काफ़ी आसानी से इसे बना लेंगी। तो ये हमारा प्यारा सा रोल है, इसको हम एक प्लेट में रख लेते हैं और इसी तरह से हम सारे रोल तैयार कर लेंगे। अगर आप चाहें ना तो इन रोल को स्टोर करके भी रख सकती हैं, करीब पाँच से छः दिन के लिए आराम से आप इसे बिना फ्राई करे स्टोर करके रख सकती हैं। जब भी आपका मन करे आप इसे बस फ्रीज़र से निकालिए और डायरेक्ट इसे फ्राई कर लीजिए, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे फ्रीज़र में। तो हमारे रोल को अब हम जल्दी से फ्राई कर लेते हैं। तेल को मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है। फुल फ्लेम पर चलाते हुए इन रोल को हम गोल्डन फ्राई फ्राई कर लेते हैं। काफ़ी आसानी से और काफ़ी इजीली ये बन जाते हैं, झटपट से फ्राई भी हो जाते हैं। और मेरे तो ये फेवरेट रोल है क्योंकि मुझे इसकी स्टफिंग भी बहुत पसंद है, इसका टेस्ट भी काफ़ी ज़्यादा मुझे पसंद है। अंदर से देखिए आप कितने जूसी और सॉफ्ट है और बाहर से एकदम क्रिस्पी है ये। परफेक्ट ये स्नैक है और यहाँ पर मेरे तो बिल्कुल ज़्यादा फेवरेट है ये। इसको मैंने मेयो और केचप के साथ सर्व किया है, आप अपनी पसंद के डिप के साथ सर्व कर सकती हैं। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको मेरी ये recipe कैसी लगी। वीडियो पसंद आई तो कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि ऐसे ही नई नई आसान और झटपट बनने वाली वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। And if you are English viewer then please check out our second channel Cook with Heart English, where you get all our recipes in English version. Thank you for watching.